नमस्कार दोस्तों, क्या बहुत सारा धन हमारे पास होने से कभी सच्ची खुशी मिल सकती है? क्या बड़ा घर होने से क्या वो एक परिवार बन सकता है? क्या एक ही घर में रहते लोग एक दूसरे के सच्चे दोस्त बन सकते हैं? क्या हम जिस गोल को पाना चाहते हैं या जो डेस्टिनेशन पर पहुंचना चाहते हैं वहां पहुंचकर या वो हासिल करके क्या हमें खुशी मिल पाएगी? क्या मन चाही कार या बाइक एक इंसान को सच्चा आनंद दे सकता है? अगर इसका आंसर ना है तो आप ये वीडियो को अंत तक देखिए, क्योंकि मैं आज वो बताने वाला हूँ जिसको जान के अगर आपके पास ऊपर बताए गई सुख साहेबी ना भी हो, आप अपनी लाइफ में हर पल खुश रहना सीख जाएंगे। चाहे आप कितने भी दुख और बड़ी से बड़ी प्रॉब्लम में क्यों ना हो, आप लाइफ के हर पल का आनंद किस तरह से लिया जा सकता है वो आज की इस वीडियो को देखकर सीख जाएंगे। आज की इस वीडियो को देखने के बाद आपका इस जीवन के प्रति, इस दुनिया को देखने का नजरिया ही आपका बदल जाएगा। आपको लगेगा कि जैसे कुछ नया परिवर्तन आपके जीवन में होना शुरू हो गया है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। बहुत से लोग चिंता और तनाव में रहते हैं जो लगातार उनके माइंड के ऊपर नेगेटिव इम्पैक्ट और उन्हें परेशानी देते रहते हैं और वो लोग अपने शरीर की जीवनदायिनी ऊर्जा को नष्ट करते रहते हैं, इसीलिए वो लोग दुख से घिरे रहते हैं। साथ ही साथ एक अच्छी खबर ये है कि आप अपने मन से खुद को मुक्त कर सकते हैं। ये टेंशन और मानसिक प्रेशर को, स्ट्रेस को दूर करके सच्ची खुशी पा सकते हैं। आपको सिर्फ एक काम करना है और वो ये कि अपने मन के भीतर की आवाज़ को सुनना है। जो भी थॉट्स आपके माइंड में आए उसे ध्यान से सुनना है। शुरू में आपको कुछ नहीं सुनाई देगा, पर जैसे जैसे आप ये हर दिन करते रहेंगे वैसे वैसे आपको अपने भीतर की अंतरात्मा की आवाज़ साफ साफ सुनाई देगी। आप जब अपने आप को प्रेजेंट में फोकस करते हैं तभी आपको सच्ची खुशी मिल सकती है। आइए जानते हैं कि वर्तमान में जीने से हमारा जीवन परिवर्तन कैसे होता है। How to stop worrying. हम लोग कई बार खामोखाम फ्यूचर के बारे में चिंता करते रहते हैं। अगर हमें चिंता छोड़ के शांति से लाइफ को एंजॉय करना है तो हमें प्रेजेंट में जीना होगा, यानी कि फ्यूचर में जो होगा वो तभी पॉसिबल होगा जब वो प्रेजेंट में होगा। मतलब फ्यूचर में जो होगा वो तब तक पॉसिबल नहीं होगा जब तक उसके रिलेटेड कार्य आप प्रेजेंट में नहीं करते। आपने जो भी पास्ट में जो एक्सपीरियंस किया है और जो फ्यूचर में करने वाले हो वो प्रेजेंट से कनेक्टेड है। पास्ट की जो घटनाएं हुई है वो आपके आंखों के सामने हुई है और जो फ्यूचर में होगा वो भी आपके आंखों के सामने ही होगा। यानी कि कंक्लूजन ये है कि future event will never happen unless they pass through the present. So वर्तमान में इस पल हमारा चिंता करना बेबुनियाद है। हम ऐसा करके हमारा टाइम वेस्ट करते हैं। इसीलिए हमें वर्तमान में ही रहकर हमारे लाइफ को जीना चाहिए और पास्ट में और फ्यूचर में जो होने वाला है उसकी चिंता छोड़ देनी चाहिए। The greatest obstacle to enlightenment. जो थॉट्स की हमें आवश्यकता ही ना हो और फिर भी हम उसके बारे में सोच रहे हो, वो हमारे आत्मज्ञान यानी कि सेल्फ अवेयरनेस के मार्ग में सबसे बड़ा अवरोध है। हम सब हमारे माइंड में हर पल शिकायतें, टिप्पणी करना, निंदा करना, आलोचना करना और लोगों की परिस्थितियों का लेबलिंग करने की जैसे हमारी बुरी आदतें बन गई होती है। ये अनैच्छिक मानसिक शोर की निरंतर धारा हमारे मन के सकारात्मक सोच के द्वार को बंद कर देती है, जो हमारी सारी पॉजिटिव सोच को विचलित कर देती है और हमारी सोच को नकारात्मकता में परिवर्तित कर देती है। और ये नेगेटिव सोच हमारे शरीर की ऊर्जा को नष्ट करती है, जिससे हमें स्ट्रेस, एंजाइटी, डिप्रेशन होने लगता है। इसीलिए हमें हमारे मन को शांत रखने का प्रयास करना चाहिए। Emotion, the body reaction to your mind. हम जो इमोशन को फील करते हैं वो हमारे शरीर से अभिव्यक्त होता है। आप जो भी सोचते हो उसके परिणाम स्वरूप शरीर में एक फीलिंग क्रिएट होती है। एक भयभीत विचार के परिणाम स्वरूप आपके शरीर में तनाव बढ़ जाएगा, आपके दिल की धड़कनें तेज हो जाएगी। याद रखिए कि एक नकारात्मक और शत्रुतापूर्ण विचार शरीर में गुस्से की भावनाओं को जागृत करता है। इसीलिए अपने विचार को सदैव सकारात्मक और शांत रखें, जिससे आपकी लाइफ में स्ट्रेस कम होगा। एक्सेप्ट एनी सिचुएशन. आपके सामने अभी जो भी सिचुएशन है, चाहे वो अच्छी हो या बुरी, आपको ये सिचुएशन का स्वीकार करना होगा। ऑथर कहते हैं कि अगर आप ये करना शुरू करेंगे तो आपकी पूरी लाइफ जादुई तरीके से बदल जाएगी। आपके दिमाग के नेत्रों से इस जीवन को देखने का पूरा नजरिया ही बदल जाएगा। मान लो आपकी लाइफ में अभी कोई बड़ी प्रॉब्लम है तो अपने माइंड को कहो कि मेरी लाइफ में ये प्रॉब्लम है, उसे मैं खुशी-खुशी स्वीकार करता हूँ और मैं नए परिवर्तन के लिए तैयार हूँ। और फिर देखिए आपके अंदर किस तरह जबरदस्त शक्तिशाली पॉजिटिव एनर्जी का संचार होना शुरू हो जाएगा। अपनी लाइफ को एक अलग नजरिए से देखकर अपना जीवन जीना यह एक सरल और सामान्य पर पावरफुल उपाय है जो आपकी लाइफ में से स्ट्रेस, मानसिक प्रेशर से आपको दूर रखेगा। इसी तरह से जीवन जीना वो एक निश्चित और चमत्कारिक रूप से अपना जीवन बदल देने वाला राजमार्ग है। इसीलिए कोई भी सिचुएशन का खुले दिल से स्वीकार करें। टेक रिस्पॉन्सिबिलिटी. जहाँ भी आप है वहाँ पूरी तरह से रहे, यानी कि यदि आप जहाँ पर है वहाँ पर आपको दुख और अनहैप्पीनेस मिल रही है या आपके मन को नाखुश कर रही है और आपका स्ट्रेस अगर बढ़ रहा है तो आपको वो स्ट्रेस को दूर करने के लिए आपके पास तीन विकल्प हैं। उसमें से एक विकल्प का आपको पसंद करना है। फर्स्ट, जो भी परिस्थिति है उसमें से अपने आप को हटा दें। सेकंड, या वो परिस्थिति को बदल दे। थर्ड, या उसे पूरी तरह से स्वीकार करें। अगर आप अपनी लाइफ की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना चाहते हो तो आपको इन तीन विकल्पों में से एक का चयन करना होगा। आपको अभी ही इसी वक्त ये तीन विकल्प में से एक को चुनना होगा। फिर जो भी रिजल्ट आए उसे स्वीकार करें। कोई बहानेबाजी नहीं, कोई नकारात्मकता नहीं। अपने इनर स्पेस यानी कि अपने माइंड को क्लियर रखें। अगर आप ये करते हैं तो आप कोई भी सिचुएशन में अपने आप को आसानी से संभल पाओगे और आपका माइंड स्ट्रेस और मानसिक दबाव से मुक्त रहेगा। अगर माइंड रिलैक्स रहेगा तो आप अपने काम को भी बेहतर ढंग से कर पाएंगे और आप जिस मुकाम तक पहुंचना चाहते हैं वो बिना किसी रुकावट या बिना किसी परेशानी से आप वहां तक पहुंच जाएंगे। लाइफ सिचुएशन वर्सेस लाइफ. अपनी लाइफ के सिचुएशन में सुधार लाने का प्रयास करना गलत बात नहीं है। आप अपनी लाइफ की सिचुएशन में जरूर सुधार कर सकते हो, पर आप अपनी लाइफ में सुधार नहीं कर सकते।
Life is a primary, life is your deepest inner being. आपकी लाइफ पहले से ही वुल, कंप्लीट और परफेक्ट है। आपके लाइफ के हर सिचुएशन में आपके सर्कमस्टांसेस और आपके एक्सपीरियंस शामिल है। गोल सेटिंग करना और उसे पाने का प्रयास करना गलत बात नहीं है, पर हम जो गलती करते हैं वो ये है कि हम लाइफ के प्रति जो फीलिंग करते हैं वो सही दिशा में नहीं है, यानी कि हम गलतियां और प्रॉब्लम का दोष हर बार हम लाइफ को देते हैं। एग्जाम्पल, जैसे अगर कुछ बुरा हुआ तो हम कहते हैं कि मेरी लाइफ में परेशानी ही परेशानी है, मेरी लाइफ ने मुझे परेशान करके रख दिया है। अगर आप एक आर्किटेक्ट की तरह बिल्डिंग के फाउंडेशन पर अटेंशन नहीं रखोगे और आप इसकी बाहरी रचना के लिए बहुत समय और रुपये खर्च करेंगे जो बिल्कुल बिन उपयोगी है, चाहे आप बाहरी रचना में कितने भी अच्छे काम कर लो, अगर वो बिल्डिंग का फाउंडेशन ही खोखला होगा तो ये बिल्डिंग किस बुनियाद पर आजीवन टिक पाएगी। इसीलिए इसका गिरना निश्चित है। इसी तरह हमारी लाइफ, हमारे आंतरिक दुनिया का अस्तित्व बिल्कुल परफेक्ट है। एक्चुअली हमें तो हमारे इस खूबसूरत लाइफ के लिए कृतज्ञता के साथ रहना चाहिए और जो भी इस दुनिया में हम अनुभव करते हैं उसके लिए हमें हमारी लाइफ को धन्यवाद मानना चाहिए। इसी तरह हम हमारी लाइफ की सिचुएशन को इफेक्टिवली इम्प्रूव करने में कामयाब बनोगे। पर अगर हम अपनी लाइफ की पूर्णता को अनदेखा करते हैं और हमारी लाइफ और लाइफ की सिचुएशन में सुधार लाने के लिए हमारी सारी एनर्जी खर्च करते हैं, तब हम आर्किटेक्ट की तरह हमारे फाउंडेशन पर ध्यान नहीं देते हैं और बाहरी रचना के लिए बहुत समय और रुपये खर्च करेंगे। फिर हमारा ये जीवन कैसे टिक पाएगा? फिर एक ना एक दिन वो बिल्डिंग रूपी लाइफ एक हवा के तूफान में ही नीचे गिर जाएगी। The journey into yourself. हमारे ये लाइफ की जर्नी के दो पर्पस हैं, एक आउटर और दूसरा इनर। हमारा आउटर पर्पस हमारे गोल या हमारे डेस्टिनेशन पर पहुंचने के लिए है जो हमारे द्वारा निर्धारित किए गए हैं, और इनर पर्पस हमारे सेल्फ यानी कि स्वयं को जानना है। हम हमारी लाइफ में जॉब, घर, पैसा, सुख साहेबी के पीछे इतना दौड़ते हैं कि हम हमारे आप को यानी कि अपने स्वयं को ही भूल जाते हैं। जब हमारी लाइफ का अंत नजदीक आता है, बुढ़ापा होना शुरू होता है, तब हम सोचते हैं कि मैं ये किसके लिए कर रहा था। तब आपको अपने भीतर से ही आवाज आती है कि भाई आपने तो पूरा जीवन दूसरों की ख्वाहिशों को पूरा करने में ही व्यतीत किया है, तूने खुद के लिए तो कुछ भी नहीं किया है। और जब ये बात को वो इंसान समझ पाता है तब बहुत देर हो चुकी होती है। इसीलिए हमारे स्वयं को जानने की कोशिश जब हम जवान होते हैं तब से ही कर देनी चाहिए। The power of now book summary. First, जो थॉट्स की हमें आवश्यकता ही ना हो उसके बारे में मत सोचें। Second, always think positive. Third, हर पल वर्तमान में जियो, ज्यादा फ्यूचर और पास्ट के बारे में मत सोचो। फोर, जो भी सिचुएशन आपकी लाइफ में हो उसका पूर्णता स्वीकार करें। Five, take responsibility. The power of now books के ये लेसन अगर आप फॉलो करते हैं तो आप जरूर मन की शांति, स्ट्रेस, मानसिक प्रेशर का पीछा आसानी से छुड़ा पाएंगे। दोस्तों, अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर करें। अगर आप आपका कोई विचार या कोई बुक्स के बारे में समरी चाहते हो तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। अपने फ्रेंड, परिवार के साथ भी ये वीडियो शेयर करें। क्या पता आपके फ्रेंड्स, फैमिली अगर स्ट्रेस और कोई मानसिक बीमारी से जूझ रहे हो तो उनको भी ये वीडियो कुछ हेल्प कर सके, इसीलिए शेयर जरूर कीजिए। दोस्तों, और भी आने वाली इंटरेस्टिंग और वैल्यूएबल animated book summary को देखने के लिए हमारी चैनल Desire Hindi को अभी ही सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you for watching. I will see you next week.